अस्सलाम वालेकुम। हमने पिछली वीडियो में शायर Meer Anis के मुतालिक मालूमात हासिल की और रुबाई किसे कहते हैं उसका तज़किरा किया। आइए अब हम Meer Anis की रुबाई के अशार की तशरीह करते हैं। रुबाई का पहला शेर है, आँख अब्र बहारी से लड़ी रहती है, आँख अब्र बहारी से लड़ी रहती है, अश्कों की रिदा मुंह पर पड़ी रहती है। शायर Meer Anis ने इस शेर में अपने रोने की कैफियत को बयान किया है। शायर कहते हैं किस तरह उनका दिल रो रहा है, उनकी आंखों से आंसू लगातार बह रहे हैं, उनके चेहरे पर आंसुओं की चादर सी बन गई। शायर ने शेर में आंसुओं को चादर यानी रिदा से तशबीह दी है। अब आइए रुबाई के दूसरे शेर की तरफ आते हैं। दोनों आंखें हैं मेरी सावन भादो, दोनों आंखें हैं मेरी सावन भादो, या सारे बरस एक झड़ी रहती है। शायर कहते हैं बारिश का मौसम तो वक्ती होता है, कुछ महीनों का होता है, जो आता है चला जाता है, लेकिन शायर की आंखों से आंसुओं की बारिश बरसती ही जा रही है, जो सालहा साल जारी रहती है, थमने का नाम ही नहीं ले रही है। यानी शायर की ज़िंदगी का हाल बहुत बुरा है। उनकी ज़िंदगी का ज़्यादातर वक्त रोने में गुजर रहा है। उनकी ज़िंदगी निहायत तकलीफ़ों से गुजर रही है, इसलिए उन्होंने अपनी आंखों को सावन भादों से तशबीह दी है।